ओम शांति। आज 5 जनवरी 2022 है। आज के योग की स्थिति है निरंतर योगी की स्थिति। निरंतर अर्थात लगातार, कंटिन्यूअस। तो निरंतर का मतलब यही है कि जो मन ने सोचा वही मुख ने बोला और वही कर्म में लागू किया। सोचने में, बोलने में और करने में कोई अंतर ना हो, कोई गैप ना हो, इसी को ही निरंतरता कहते हैं। जो मन में बाबा है वो मुख में भी बाबा निकले, वही कर्म में भी बाबा समाया हुआ हो, यही निरंतर योगी है। इसी को ही निरंतर योग की स्थिति कहा जाता है। तो आज के Slogan में भी यही निशानी बताई है कि जो निरंतर योगी है उनके मन में आत्मिक भाव होगा, शुभ भावना होगा। सुनते हैं आज का Slogan. हर बोल में आत्मिक भाव और शुभ भावना हो तो कोई भी बोल व्यर्थ नहीं जा सकता। निरंतर योगी जो आत्मा है उनके भाव सदा ही आत्मिक भाव का होता है और आत्मिक भाव वो भाव है जिसके अंदर आत्मा के गुणों और शक्तियों से ओतप्रोत हो, गुणों और शक्तियों से संपन्न हो। यही भाव सर्वश्रेष्ठ भाव है, क्योंकि इसी भाव से शुभ भावना और शुभ कामना उत्पन्न होते हैं। यूँ कह सकते हैं कि आत्मिक भाव ही शुभ भावना का उद्गम है, स्रोत है। तो जिसके अंदर आत्मिक भाव है वो ऑटोमेटिकली हर व्यक्ति के प्रति, हर परिस्थिति में, कैसे भी हाल में उनके मन से सदा शुभ भावना और शुभ कामना ही प्रकट होगा, उत्पन्न होगा। तो इसीलिए हमें अपने अंदर आत्मिक भाव पहले लाए हर एक को देखते हुए, तो ऑटोमेटिकली शुभ भावना, शुभ कामना संपन्न जो वाइब्रेशन है वो फैलता जाएगा। जो हम बोलते हैं, जो हम करते हैं, उसका बीज है हमारे संकल्प या हमारी भावनाएं। जिस तरह के मेरे सोच होंगे, मेरी भावनाएं होंगी, उसी तरह के मेरे बोल भी होंगे और मेरे कर्म भी होंगे। चाहे कैसा भी कर्म दिखने में शुभ कर्म नज़र आता है, बोल सुनने में मधुर और सभ्य सुनाई पड़ता है, लेकिन उस बोल या कर्म के पीछे यदि मेरी भावना श्रेष्ठ नहीं, शुभ नहीं, तो वो बोल व कर्म व्यर्थ चला जाता है। तो मेरे बोल व कर्म जो होते हैं वो मेरी भावना के आधार से ही उत्तम, मध्यम, कनिष्ठ नंबरवार हो जाता है।
क्योंकि जो भाव है, भावना है, वही बीज है कर्म व बोल का। यदि मेरा बीज क्वालिटी है तो मेरा फल भी क्वालिटी निकलेगा। तो इसीलिए हमें इस बात पर अटेंशन देना है कि मेरा भाव आत्मिक भाव हो, मेरी भावना शुभ भावना हो, तो मेरा हर बोल समर्थ होगा, निष्फल नहीं जाएगा, हमेशा शुभ भावना और शुभकामना से ओत-प्रोत होगा। तो आइए आज हम सभी मिलकर के इस बात पर पूर्ण रीति से अटेंशन दें। ओम शांति।